आज मैं आपको बताने जा रहा हूँ Canva का एक बेस्ट Alternative जो कि आप फ्री में यूज़ कर सकते हैं। Canva अच्छा है लेकिन वो पेड है तो उसमें बहुत सारे लोग उसको यूज़ नहीं कर पाते उसके फीचर्स। लेकिन मैं आपको एक ऐसा Alternative बताऊंगा, वो फ्री ऑफ कॉस्ट है और उसमें एआई का भी आपको यूज़ होगा और एआई की बदौलत भी उसको आप यूज़ कर सकते हो फ्री में। वेबसाइट का नाम है P O L O T N O dot com. तो इसका आप लिंक भी डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा मैं आपको। तो बहुत ही यूजफुल है। इसको आप साइन अप करो या साइन अप ना करो, वैसे बिना साइन अप के भी यूज़ कर सकते हो। सिंपली आपको स्टूडियो जो ऑप्शन है यहाँ पे स्टूडियो में क्लिक करना है, उसके बाद आप बिना साइन अप के भी इसको यूज़ कर सकते हो। बट मैं आपको रिकमेंड करूंगा कि साइन अप जरूर कर लीजिए, क्योंकि अगर आप साइन अप करते हैं तो कोई भी आपका डिज़ाइन होता है तो वो सेव हो जाता है प्रोजेक्ट्स में। आपको प्रीवियस designs को भी आप यूज़ कर सकते हो और उसमें एडिटिंग करके अगर आपको फ्यूचर में कुछ एडिट करना हो तो उसको भी यूज़ कर सकते हो आप। तो मैं आपको रिकमेंड करूँगा साइन अप कर लीजिए। अगर आप साइन अप नहीं करना, बिना साइन अप के भी इसमें आप logo, designs, यूट्यूब के thumbnails, banners create कर सकते हो। तो आप सिंपली देख सकते हो मैंने स्टूडियो ओपन कर दिया है इस वेबसाइट का और यहाँ पे सारे designs आप देख सकते हो, सारे यहाँ पे सारे ऑप्शंस लेफ्ट साइड में देख सकते हो, टेम्पलेट्स यहाँ पे दिख रहा है, टेक्स्ट, फोटोज है और icons, shapes, upload, simple Canva की तरह ही है सब कुछ। लेकिन इसमें एक अच्छी चीज़ क्या है, इसमें लास्ट में आपको दिखेगा एआई जनरेटेड, जो एक एडिशनल फीचर है। यहाँ पे जाके आप एआई जनरेटेड जो लेक्सिका डॉट ए आर टी यहाँ पे जाके आप फ्री में क्रिएट भी कर सकते हो, जो कि Canva में नहीं है। तो Canva से एडवांस है ये, तो नई नई इमेजेस भी यहाँ पे क्रिएट कर सकते हो आप। सिंपली कुछ अपलोड करना हो तो यहाँ से अपलोड कर सकते हो। सिंपली ब्लैंक है यहाँ पे, साइजेस यहाँ से क्रिएट कर सकते हो, न्यू स्लाइड ले सकते हो आप यहाँ से, शेप्स ले कर सकते हो। टेम्पलेट्स देख दिखाया था मैं आपको, बहुत सारे टेम्पलेट्स हैं इसमें, हर एक साइजेस के मिल जाएंगे आपको टेम्पलेट्स यहाँ पे। बहुत सारे टेम्पलेट्स आपको यहाँ पे अवेलेबल होंगे। अगर आपको ये ऑप्शन है ऊपर, अगर आपको डिफरेंट साइजेस की चाहिए तो ये टेम्पलेट विद सेम साइज में, या फिर आप ऑन एंड ऑफ कर सकते हो। जैसे कि ये अगर आपको यूट्यूब पर thumbnail बनाना है तो ये साइज़ आपके लिए ठीक रहेगा। तो अलग अलग साइजेस के आप अगर रिसर्च के थोड़ा कोई भी साइज आपको जो सूटेबल हो वो सिलेक्ट कर सकते हो। उसके बाद यहाँ पे सिंपली एडिटिंग कर सकते हो। तो सिंपली मैंने ये वाला आपका टेम्पलेट चूज़ किया है। इसमें सिंपली आपको ये photo हटा देता हूँ मैं। ये photo आप सिंपली डिलीट प्रेस करोगे अपने बटन से, तो अपलोड कर देता हूँ कोई भी इमेज अपनी यहाँ पे। अपनी एक इमेज अपलोड करता हूँ मैं यहाँ पे, देखता हूँ कौन सी सूटेबल लगेगी। तो मैं अपनी एक मेरी ही इमेज है, मैं इसको अपलोड करता हूँ। इमेज अपलोड हो गई है। सिंपली आप देख सकते हो बैकग्राउंड भी इसका मैंने रिमूव कर दिया। अगर बैकग्राउंड रिमूव करना है आपको सीखना है तो मैंने इसके लिए एक स्पेशली वीडियो बना रखा है कि बैकग्राउंड कैसे रिमूव करते हैं, आप मेरे चैनल में देख सकते हैं। सिंपली बैकग्राउंड डालोगे, सर्च करोगे तो आपको बैकग्राउंड रिमूव पता लग जाएगा कि इमेज से कैसे करते हैं। देखो मेरे इस इमेज में कोई बैकग्राउंड नहीं है, तो वो भी आप सीख सकते हो कि बैकग्राउंड कैसे रिमूव करना है इमेज का। तो सिंपली मैंने अपनी photo डाली, यहाँ पे ड्रैग एंड ड्रॉप कर सकते हो Canva की तरह, कुछ भी टाइप कर सकते हो यहाँ पे आप। उसके बाद सिंपली जैसे फॉन्ट फॉन्ट सेलेक्ट करना है आपको, सारी चीज़ें आपको यहाँ पे मिलेगी। टेक्स्ट सेलेक्ट करने के बाद सारे फॉन्ट्स वगैरह, कलर सब कुछ चेंज कर सकते हो यहाँ पे, Canva की तरह सब कुछ है। और सिंपली उसके बाद यहाँ पे डाउनलोड में क्लिक करना है। सारे आपको अफेक्ट्स, टेम्पलेट, अगर कुछ अपलोड करना है तो सब कुछ फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ पे पैसा नहीं लगता। सिंपली डाउनलोड में क्लिक करेंगे और साइज़ भी आप कम ज़्यादा कर सकते हो यहाँ से, कोई चार्जेस नहीं है, फ्री ऑफ कॉस्ट है। और सिंपली डाउनलोड में क्लिक करना है आपको। तो अब देख सकते हो डाउनलोड हो गया है इमेज।
तो बहुत अच्छा thumbnail बन गया है। इसको ऐसा भी आप चेंजेस करके और कुछ चेंजेस करने हो तो सब चेंजेस कर सकते हो। तो फ्री ऑफ कॉस्ट है, यहाँ पे कोई कॉस्ट नहीं है। यहाँ पे जो Canva में पेड होता है यहाँ पे फ्री होता है। अगर आपको वीडियो यूजफुल लगा हो गाइस तो वीडियो को लाइक करना ना भूलें और ऐसे ही इन्फॉर्मेटिव वीडियो देखने के लिए मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें।